आपके पास वीवो का Y36 या फिर 56 है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप screen recording कैसे सेट कर सकते हैं। तो screen recording यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। आप इसको क्लिक करके रखेंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा। ये टच वाले ऑप्शन को अगर आप चाहते हैं तो आप ऑन कर सकते हैं। जो भी आप ऐसे screen recording पे टच करेंगे ना, वो यहाँ पे शो करेगा screen recording में। और इसके बाद screen recording का साउंड जो मेन होता है वो ये है कि जैसे कि सिस्टम का ऑडियो रिकॉर्ड करना है तो इस पर सिलेक्ट करेंगे, microphone का ऑडियो के लिए यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, microphone और सिस्टम दोनों का sound रिकॉर्ड करना है तो इस पर सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैंने दोनों को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे इमेज क्वालिटी को आप हाई रखेंगे और इसके बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन को आप डिसेबल रखेंगे। इतना करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे screen recording पे क्लिक कर लेना है। screen recording यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। ऐसे करके screen recording कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे screen recording को आप क्लिक करके ना पॉज कर सकते हैं यहीं से और प्ले कर सकते हैं और दोबारा क्लिक करके यहाँ पे सेव कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको एल्बम पे क्लिक करना है। मैंने ऐप लॉक सेट किया हुआ है इस पर। एल्बम में आपको यहाँ पे वीडियोस देखने को मिल जाएगी,
screen recording यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। ऐसे करके screen recording कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे screen recording.
देख सकते हैं sound के साथ यहाँ पे screen recording हो चुकी है। तो इस टाइप से आप setting कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।